हेलो दोस्तों, सुबह की नींद बड़ी प्यारी लगती है। जब भी बात होती है सुबह उठने की तो सबसे पहले दिमाग में क्वेश्चंस आने लगते हैं, क्यों सुबह उठें, इससे क्या फ़ायदे हैं, क्यों सुबह की नींद खराब करें। मगर दोस्तों यकीन मानें, बच्चे से लेकर वृद्ध तक सुबह उठना सबके लिए हितकर है। इसके सिर्फ फ़ायदे हैं, नुकसान बिल्कुल नहीं। सुबह प्रातःकाल या ब्रह्म मुहूर्त, जिसे हम मनोहर प्रहर भी कहते हैं, तो इस मनोहर प्रहर में उठें, जीवन मनोहर बना रहेगा। आप खुद चालीस दिन कंटिन्यू उठकर देखें, अगर आपको अपने में चेंज नज़र आए तो करिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, पर एक बार सुबह उठने की आदत डालिए ज़रूर। सुबह उठने का पहला फ़ायदा, हमारे शरीर में स्फूर्ति आती है, हम दिन भर एक्टिव बने रहेंगे, हमारी बॉडी में ऊर्जा और उत्साह का संचार होता है। पर साथ में रात में आपको जल्दी सोना भी होगा। खाना खाने के दो घंटे बाद सो जाएँ और कोशिश करें बाएँ करवट सोने की, क्योंकि इससे दाएँ नासिका से श्वास चलती है, जिससे खाना अच्छे से डाइजेस्ट होता है। सुबह उठने का दूसरा फ़ायदा होता है, हमारे पास ज़्यादा समय होता है, हम दिन भर का रूटीन बना सकते हैं। सुबह के शुरुआती घंटे हमें ऑर्गेनाइज्ड यानी कि नियमबद्ध होने का समय देते हैं, जिससे हमारी चिंताएँ कम होती हैं। सुबह उठने का तीसरा फ़ायदा, सुबह के समय शांति होती है। शांति में समय बिताने से मस्तिष्क में ऑक्सीजन का स्तर बढ़ता है, रक्तचाप कम होता है और मानसिक स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। सुबह उठने का चौथा फ़ायदा, यदि स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो सुबह उठने से कब्ज की शिकायत लगभग नहीं होती है, पेट साफ रहता है, अधिक ऑक्सीजन मिलता है, सूर्य की ऊर्जा मिलती है, जिसके अनगिनत फ़ायदे हैं। विटामिन डी तो मिलता ही है, साथ में यदि कर सके तो सूर्य नमस्कार जैसे एक्सरसाइज कर लें तो बहुत ही अच्छा है। सुबह उठेंगे और थोड़ा नियमबद्ध रहेंगे, खान पान पर थोड़ा कंट्रोल करें तो कफ, पित्त और वायु रोगों से बचे रहेंगे। सुबह उठने का पांचवा फ़ायदा, सुबह में उठने से स्मरण किया हुआ ज़्यादा समय याद रहेगा। तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगी कि प्रकृति जगती है तो हमें भी जगना चाहिए। प्रकृति के विरुद्ध जाएँगे तो हमें विकृतियाँ आएँगी। प्रकृति के नियमों के साथ चलें, स्वस्थ व ऊर्जावान बने रहें, सूर्य ऊर्जा व ऑक्सीजन का पूर्ण उपयोग करें। धन्यवाद दोस्तों।